और कोरोना संक्रमण के बढ़ते खतरे के बीच लखनऊ में सीएम योगी आदित्यनाथ ने लालगंज कोविड केयर सेंटर पहुंचकर वहां का निरीक्षण किया है, जहां कोविड केयर सेंटर्स पर अधिकारियों से उन्होंने बातचीत भी की। इस दौरान सीएम योगी ने कहा कि हमने लक्ष्य निर्धारित किया है और हमारी कोशिश होना चाहिए कि 15 जनवरी तक 15 से 17 साल तक के सभी बच्चों को वैक्सीन लग जाए। ये काम युद्ध स्तर पर चल रहा है।
कोरोना महामारी की तीसरी लहर यानी थर्ड वेव आ चुकी है, लेकिन सेकेंड वेव की तर्ज पर उस तरह से खतरनाक यह थर्ड वेव नहीं है। अब तक के जितने भी कोविड पॉजिटिव के केसेस उत्तर प्रदेश में अब तक आए हैं, हमारे पास इस समय 33,900 एक्टिव केस उत्तर प्रदेश में हैं। 33,900 में से निन्यानवे फीसदी मामले ऐसे हैं जो जिसमें ज़्यादातर असिम्प्टोमेटिक हैं, यानी कोई लक्षण दिखाई नहीं दे रहा है। आरटीपीसीआर की जांच कराने के बाद उसमें ये मामले देखने को मिले हैं और घर में ही उनका उपचार हो रहा है। सेकेंड वेव में अगर कोई कोरोना की चपेट में आता था तो सामान्य व्यक्ति को भी नेगेटिव रिपोर्ट आने में 12 से 15 दिन का समय लग रहा था और अगर किसी के लंग्स ज़्यादा इन्फेक्ट होते थे तो उसे स्वस्थ होने में प्रदेश के अंदर या देश के अंदर कहीं भी हम लोगों ने इस बात को देखा था कि वह 20 दिन, 25 दिन, एक महीना, कुछ लोगों को ज़्यादा समय भी लगता था और उसमें मृत्यु दर भी बहुत ज़्यादा थी। क्योंकि हम लोग हर एक पेशेंट की कोविड की जांच करवा रहे हैं, स्वाभाविक रूप से सतर्कता और सावधानी कोरोना की सबसे बड़े बचाव के उपाय हैं। और सतर्कता और सावधानी हम ये मान करके न चलें कि थर्ड वेव खतरनाक नहीं तो हम इसे सावधान न हो। हर एक व्यक्ति को और ख़ास तौर पर जो बुजुर्ग हैं, पहले से बीमार हैं, कमज़ोर हैं, बच्चे हैं, इनको हर हाल में इन्फेक्शन से बचाना होगा। जिन्होंने कोरोना की डोज नहीं ली है वे कोरोना वैक्सीन जरूर ले लें। हम आभारी हैं प्रधानमंत्री मोदी जी के, जिन्होंने 15 से लेकर 15 वर्ष की आयु से ऊपर के प्रत्येक व्यक्ति को फ्री में वैक्सीन देना प्रारंभ किया और हर एक व्यक्ति में वैक्सीन वर्तमान में युद्ध स्तर पर वैक्सीन वैक्सीनेशन की कार्रवाई चल रही है। पूरे देश के अंदर डेढ़ सौ करोड़ यानी 150 करोड़ लोगों ने अब तक कोरोना वैक्सीन की डोजेस ली हैं।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.
Download the Jantantra TV app available on Google Play and App Store. Download it now.